लोकसभा चुनाव परिणाम पर भाजपा मंथन का आज दूसरा दिन है। मुख्यमंत्री bhajanlalsharma भी प्रदेश भाजपा कार्यालय में मौजूद रहे। भरतपुर लोकसभा सीट सहित गंगानगर, बांसवाड़ा, करौली, धौलपुर सीट के नतीजों को लेकर बैठक हो रही है, जिसमें भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी, प्रदेश चुनाव प्रभारी विनय सहस्त्रबुद्धे, विजया राहटकर और प्रवेश वर्मा समेत कई नेता मौजूद हैं। लोकसभा चुनाव परिणाम पर भाजपा मंथन कर रही है और इसी मंथन का आज दूसरा दिन है। मुख्यमंत्री bhajanlalsharma भी आज प्रदेश भाजपा कार्यालय में मौजूद हैं। बीजेपी का ये मंथन का दौर जो है वो दो दिनों से जारी है। राजस्थान में 19 और 26 अप्रैल को चुनाव थे, उसके बाद परिणाम जो थे वो चौंकाने वाले थे, क्योंकि बीजेपी दावा कर रही थी कि 25 की 25 लोकसभा सीट राजस्थान में बीजेपी की होंगी, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। 4 जून को जब नतीजे आए तो वो थोड़े हैरान कर देने वाले थे बीजेपी को, क्योंकि 14 सीटें ही बीजेपी के खाते में आईं, बाकी की 11 सीटें बीजेपी के दामन से छूट गईं। और इसी पर मंथन किया जा रहा है कि आखिर वो कौन से कारण रह गए जो ये 11 सीटें बीजेपी के हाथ नहीं लग पाईं। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता योगेंद्र पंचोली हमसे लाइव जुड़ चुके हैं। योगेंद्र, बीजेपी मंथन कर रही है और आज मंथन का दूसरा दिन है, सीएम खुद भी वहां पर मौजूद हैं। आज आखिर मंथन किया जा रहा है कि इतने प्रचार प्रसार के बाद भी ऐसी कहां कमी आ गई जो 14 सीटों पर ही बीजेपी सिमट कर रह गई और 11 सीटें उनके दामन से छूट गईं।
देखिए, इस लोकसभा चुनाव में जिस तरह से बीजेपी को यहाँ 25 में से केवल यहाँ 11 सीटें जो लूज करनी पड़ी और 2014 और 2019 के जो लोकसभा चुनाव में बीजेपी को तमाम जो 25 की 25 सीटें मिली थी, लेकिन इस बार 11 सीटों का नुकसान बीजेपी को उठाना पड़ा है। इन्हीं क्या इसके कारण रहे, इन कारणों को तलाशने के लिए इन पर मंथन किया जा रहा है। कल सात जो लोकसभा की सीटें थी उन पर मंथन किया गया था। वहां के जो प्रत्याशी रहे हैं, विधायक रहे हैं, इसके अलावा जिलाध्यक्ष रहे हैं, संगठन के जो लोग हैं, उनके साथ फीडबैक लिया गया था कि क्या कारण रहे जिसके कारण ये सीटें बीजेपी के खाते में नहीं जुड़ पाई। वहीं आज दूसरा दिन है, खुद मुख्यमंत्री bhajanlalsharma बीजेपी कार्यालय में पहुंचे थे और यहाँ उन्होंने, क्योंकि आज चार सीटें बची हैं, जो करौली धौलपुर वाली सीट है, भरतपुर वाली जो खुद जहां से मुख्यमंत्री आते हैं, इसके अलावा जो बांसवाड़ा और श्रीगंगानगर चार सीटें हैं जिन पर यहाँ संगठन मंथन कर रहा है, लोगों से फीडबैक लिया जा रहा है, जनप्रतिनिधियों से पूछा जा रहा है कि किन कारणों से ये सीटें हैं जिसका नुकसान बीजेपी को उठाना पड़ा है। यही कारण है कि चाहे राजस्थान की बात करें या फिर इसके अलावा मध्य और अन्य जो हरियाणा जैसे राज्य हैं जहां पर बीजेपी को काफ़ी नुकसान हुआ है, यही कारण है कि बीजेपी को इंडिपेंडेंटली खुद का मैंडेट नहीं मिल पाया और अलायंस में बीजेपी को सरकार भी बनानी पड़ी है। लेकिन आज का जो मंथन है, दौर जो चल रहा है, दूसरा दिन है और खुद मुख्यमंत्री जी यहाँ पहुंचे थे। मुख्यमंत्री फिलहाल अब ब्यावर के लिए रवाना हो गए, लेकिन अब पार्टी संगठन जिसमें बीजेपी के जो प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी हैं और इसके अलावा चुनाव प्रभारी विनय सहस्त्रबुद्धे हैं, सह प्रभारी विजया राहतकर हैं, वी सतीश हैं, इसके अलावा जो तमाम जो लोग हैं वो फीडबैक ले रहे हैं और कर रहे हैं कि किस तरह से अब ये जो नुकसान है उस नुकसान को किस तरह से सुधारा जा सकता है, क्या ऐसे कारण रहे, क्या पार्टी में आपसी गुटबाजी रही या फिर टिकट का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो सही नहीं हो पाया। इन तमाम मसलों को लेकर दूसरा दिन है और बैठकों का दौर जारी है। जी
योगेंद्र, देखिए बीजेपी जो है लगातार मंथन कर रही है और अब तक के मंथन में क्या कुछ निकलकर सामने आया है, क्योंकि आगे पांच सीटों पर उपचुनाव भी होने वाले हैं, तो ऐसे में आगे के उपचुनावों को लेकर भी मंथन तो किया जाएगा, क्योंकि चौदह सीटें ही जीत पाई है बीजेपी, ग्यारह उनके दामन से छूट गई और आगे उपचुनाव भी आने वाले हैं।
ठीक है, उपचुनाव पांच सीटों पर होने हैं, लेकिन अभी उसमें समय है और उस माना जा रहा है कि अक्टूबर के आसपास वो चुनाव हो सकते हैं। लेकिन उससे पहले क्योंकि जब भी चुनाव होते हैं और देश का चुनाव हुआ है, लोकसभा का जो चुनाव है आम चुनाव होता है, बड़ा चुनाव था और इस बड़े चुनाव में अगर केंद्र में भले ही बीजेपी की सरकार बन गई, लेकिन जो दावा किया गया था वो और वो दावे पार्टी पूरा नहीं कर पाई। यहाँ ये कहा जा रहा था, दावे किए जा रहे थे कि पच्चीस के पच्चीस सीटें राजस्थान से बीजेपी के खाते में जाएगी, जो कि दो कार्यकालों में जा चुकी थी। लेकिन इस बार जिस तरह का इतना बड़ा नुकसान हुआ, ग्यारह सीटें लूज करना बीजेपी के लिए एक बड़ी चुनौती थी और अब इसकी जिम्मेदारी किसकी होगी इन सीटों पर, तो तमाम ग्यारह जो लोकसभा की सीटें हैं उन पर मंथन किया जा रहा है। और हालांकि यहाँ जब कल भी शाम को बीजेपी के जो प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी हैं उनसे बात की गई थी मीडियाकर्मियों की तरफ से, तो वो इसे संगठन का मामला बता रहे थे कि संगठन के आगामी दिनों में कार्यक्रम क्या रहने वाले हैं, इनको लेकर मंथन किया गया है। लेकिन मोटे तौर पर अगर समझा जा सकता है कि लोकसभा चुनाव में जो परिस्थितियों से बीजेपी, राजस्थान बीजेपी गुजरी है, इन सीटों पर जो नुकसान हुआ है उसकी जिम्मेदारी किसकी होगी और क्या कारण रहे जिसके कारण बीजेपी को इतना बड़ा नुकसान उठाना पड़ा, तो ये तमाम चीजें हैं, इसको लेकर मंथन का आज दूसरा दिन है। जी।
जी योगेंद्र, तमाम जानकारी के लिए धन्यवाद।